समाज असमानता की खाइयों में बटा हुआ है, इसलिए समानता हवा में तो नहीं आ जाएगी ना। तो समानता लाने के लिए अगर आप जस्टिस के लिहाज से सोचें तो आरक्षण एक बहुत ही कारगर तरीका लगता है। भारत सरकार ने इसे स्थापित तरीके से अपनाया भी है, लेकिन बार बार इस पर विवाद उठता है। अभी हाल में विवाद उठा है, इसकी पृष्ठभूमि समझ लेते हैं। उत्तराखंड में लोक निर्माण विभाग में असिस्टेंट इंजीनियर के पद पर प्रमोशन होना था। 5 सितंबर 2012 को उत्तराखंड की विजय बहुगुणा सरकार ने इस बाबत नोटिफिकेशन निकाला। इस नोटिफिकेशन में कहीं प्रमोशन में आरक्षण का जिक्र नहीं था। इस नोटिफिकेशन के खिलाफ उत्तराखंड हाईकोर्ट में कई याचिकाएं लगी, जिनमें मांग की गई कि SC/ST को प्रमोशन में भी आरक्षण दिया जाए। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने इस नोटिफिकेशन को खारिज कर दिया और राज्य सरकार को प्रमोशन में आरक्षण देने का हुक्म दिया। इसके बाद दोनों पक्ष सुप्रीम कोर्ट गए और सुप्रीम कोर्ट में भी इन याचिकाओं पर सुनवाई हुई। तो इस साल 7 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस एल नागेश्वर राव और जस्टिस हेमंत गुप्ता की बेंच ने इन याचिकाओं पर फैसला सुनाते हुए कहा कि संविधान के अनुच्छेद 16(4 और 16(4-A ये राज्य सरकारों के विवेक पर छोड़ते हैं कि वो जरूरत पड़ने पर आरक्षण देने की सोचें। ये स्थापित कानून है कि किसी राज्य सरकार को सरकारी नौकरी में आरक्षण देने के लिए निर्देश जारी नहीं किए जा सकते हैं। अब फिर से आरक्षण का जिन खुल गया। तो इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश, जो जाति पर एक बहुत ही कारगर समझ रखते हैं और इस पर लिखते भी आए हैं। तो यही बात है कि पार्ट तीन का सोलह चार मूल अधिकारों से संबंधित हैं, पार्ट तीन के हिस्से हैं, और अगर इस फैसले को देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि आरक्षण मूल अधिकार नहीं है, सरकार फैसला करे उसे क्या करना है। आपकी राय?
माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसले को पलटा है वो मुझे बहुत ही आश्चर्यजनक लगा, और इसलिए आश्चर्यजनक लगा कि जिस सिक्सटीन फोर की बात की जा रही है वो सिक्सटीन फोर क्या कहता है, सोलह सोलह चार जो अनुच्छेद है वो बहुत साफ कहता है। अगर मैं हिंदी में उसको सूत्रबद्ध करूं, उसको सामने लाऊं, वो कहता है कि इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को SC/ST के पक्ष में जिनका प्रतिनिधित्व राज्य की राय, राज, राय में राज्य सेवाओं में पर्याप्त नहीं है को सेवा और सीनियरिटी की प्रोन्नति में, केवल नौकरी में नहीं है, लिखता है सीनियरिटी की प्रोन्नति में आरक्षण के लिए उपबंध करने से निवारित या वंचित नहीं करेगी।
हम्म। हम्म।
भारतीय संविधान का जो हिंदी अनुवाद है वो सरकारी अनुवाद है, बहुत ही खराब है, तो उसको मैं सिंपल भाषा में आपके दर्शकों के लिए कहूँगा कि वंचित नहीं किया जाना है उनको आरक्षण उपलब्ध कराने से या उनको आरक्षण दिलाने से। अब सवाल इस बात का है कि माननीय जो सुप्रीम कोर्ट के विद्वान न्यायाधीश हैं, ये तो उनका अपना फैसला है और जाहिर है वो कानून बहुत जानते हैं, हम सबसे ज़्यादा जानते हैं। उनका काम ही है संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों की व्याख्या करना, संसद जो कानून बनाती है उसको इंटरप्रेट करना। लेकिन इस इंटरप्रिटेशन में एक बात मैं आपको बताऊं, भारत की मतलब स्वतंत्र भारत का जो इतिहास है, उस इतिहास से दो बातें निकलती हैं कि सोशल जस्टिस की जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी गई या जीती गई, या इस देश के उत्पीड़ित समाज के लिए जितने बेहतरीन काम किए गए, जितने महत्वपूर्ण स्टेप उठाए गए सोशल जस्टिस के कॉन्टेक्स्ट में, चाहे वो एफर्मेटिव एक्शन हो या दूसरी और सहूलियतें हों, वे सारे के सारे राजनीतिक मंचों से, राजनीतिक पहलकदमियों से उठाए गए। कभी भी न्यायिक पहलकदमी से कोई बड़ा क्रांतिकारी या रेडिकल या बदलाववादी काम नहीं हुआ जो भारतीय समाज को सुसंगत और सुंदर बना सके। अगर आप एफर्मेटिव एक्शन या सोशल जस्टिस के जो इश्यूज हैं उनको अगर आप समझना चाहते हैं तो आपको भारत के संविधान के अलावा संविधान सभा की बहस में जाना पड़ेगा। डिबेट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अगर आप देखिए तो दलित, आदिवासी और ओबीसी समाज में इनकी संख्या 75 परसेंट से कम नहीं बल्कि ऊपर है, 75 परसेंट से एबव, लेकिन उनको आरक्षण कितना दे रहे हैं आप? 49.5। तो जी, तो साढ़े पच, साढ़े पचास फीसदी जो आरक्षण है वो तो ऑलरेडी सवर्ण समाज या जिसको समुन्नत समाज कहते हैं उन, उस, उसके लोगों के लिए सुरक्षित है।
सीमित कर दिया गया।
अब उसमें भी 10 परसेंट जो है हाल के दिनों में सोशियो इकोनॉमिक बैकवर्डनेस के आधार पर अपर कास्ट के लोगों को दिया गया। मेरी नज़र में वो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। आई थिंक जो कानून गया है उसको चुनौती लोगों ने दी है। अब देखिए बहुत सारे प्रोसेस चल रही हैं।
आर्टिकल जो 16 है वो कहता है कि भाई पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में अगर कमियाँ हैं तो उसको भरने के लिए आरक्षण, मतलब उसको उसको राज्य भरेगा, आरक्षण के बारे में बात तो नहीं करता है लेकिन उसको भरेगा। तो अगर ये बात कहता है और 14 जो है आर्टिकल 14 वो कहता है कि राइट ऑफ इक्वालिटी, अगर ऐसी स्थिति है तो क्या इससे ये इंटरप्रिटेशन नहीं निकलता कि राज्य सरकार बाधित है समानता लाने के लिए, बशर्ते कि ये कहा जाए जैसे सुप्रीम कोर्ट जैसे विवेचन कर रही है कि राज्य के विवेक पर छोड़ देते हैं वो क्या करें।
पहली बात अजय ये है कि अगर ये फंडामेंटल राइट है, और मैं समझता हूँ फंडामेंटल राइट है, हालांकि जो माननीय कोर्ट ने जो बात कही है उसके हिसाब से ये माननीय ये ये फंडामेंटल राइट नहीं है, मौलिक अधिकार नहीं है।
हम्म। हम्म। राइट टू इक्वालिटी कहने पर ही right to freedom to speech, right to life, ये तो होता ही है फंडामेंटल राइट।
सवाल यह है कि पार्ट थ्री जो संविधान का शुरू होता है उसमें पार्ट थ्री में अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 तक ये सभी के सभी जो आर्टिकल्स हैं, सभी के सभी जो अनुच्छेद हैं वो मौलिक अधिकार में आते हैं, यानी fundamental rights में आते हैं। इसके बाद जो है directive principles of state policy शुरू होता है पार्ट फोर से, आर्टिकल 36 से, अनुच्छेद 36 से। तो अगर ये 12 से लेकर 35 के अनुच्छेद हैं, यानी 12 से 35 के आर्टिकल्स हैं, उसी के अंतर्गत I mean सोलह चार में, पंद्रह चार में, चौदह में ये चीज़ें अगर उल्लिखित हैं रिजर्वेशन के कॉन्टेक्स्ट में तो आप कैसे ये कह सकते हैं कि साहब एक इसका पार्ट तो है फंडामेंटल राइट, दूसरा पार्ट नहीं है। ये तो वैसे ही कहा जाए कि भाई भारत के नक्शे पर ये जो है वो भारत का है, ये भारत का नहीं, ये संभव नहीं है, ये बहुत ही अटपटा लगता है। दूसरी बात कि अगर उत्तराखंड में या किसी भी प्रदेश में एससी एसटी का रिप्रेजेंटेशन सेवाओं में अगर अधिक हो गया होता तब तो एक विवाद की स्थिति पैदा हो जाती।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अगर आप उत्तराखंड का हिसाब देखिए, मैं तो कहता हूं कि भारत के समूचे प्रदेशों का उदाहरण आप देख लीजिए, किसी भी प्रदेश का आप सर्वे करा लीजिए, आप पाएंगे कि एससी एसटी ओबीसी का रिप्रेजेंटेशन नहीं पूरा हुआ है। और उसका एक उदाहरण तो मैं आपको दे दूं कि भारत की संसद में अभी सत्ताईस जून 2019 को सवाल पूछा गया था।
सत्ताईस जून।
उस सवाल के जवाब में मौजूदा सरकार के मंत्री ने जो जवाब दिया उसके मुतल्लिक जो भारत की जो सर्वश्रेष्ठ सेवाएं हैं यानी प्रशासनिक सेवाएं, तो उसमें जो सेक्रेटरी लेवल के पद हैं वो उन्यासी हैं, 89 हैं। एससी का पद एक है केवल और एसटी का पद तीन है। ओबीसी जो भारत की आबादी में चौवन फीसदी माना जाता है ओबीसी, इसका शून्य है, शून्य। और एडिशनल सेक्रेटरी में 93 पद हैं टोटल, छह पद एससी के हैं, पांच पद एसटी एसटी उस पर काबिज हैं और शून्य ओबीसी हैं। इसी तरह से ज्वाइंट सेक्रेटरी जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो भारत सरकार को वस्तुतः चलाते हैं, वो 275 कुल पद हैं, इसमें 13 पद एससी के पास हैं, एसटी जो है 9 पद है और 19 पदों पर जैसा कि आंकड़ा कहता है ओबीसी है। हालांकि मुझे मैं थोड़ा डाउटफुल मुझे लग रहा है ये आंकड़ा, लेकिन फिर भी 19 है। डायरेक्टर के मामले में भी इसी तरह का। तो कुल मिलाकर हमारा ये कहना है, और टोटल सेवाओं को अगर आप देखिए भारत की सरकारी सेवाओं को, तो चौवन फीसदी ओबीसी जो कहा जाता है उसको बारह फीसदी के आसपास, साढ़े बारह फीसदी उसका रिप्रेजेंटेशन है। तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि सब कुछ रिप्रेजेंटेशन से ही कंप्लीट हो जाएगी, सारा सोशल जस्टिस रिप्रेजेंटेशन का मामला है, लेकिन हिस्सेदारी के बगैर इंपावरमेंट कहाँ से आएगा?
आपने ये बातें कही मंडल कमीशन, उसके बाद से लेकर के एक बहुत बड़ा विवाद उठता है क्वांटिफिएबल डाटा करके, और इसमें भी कहा गया है, इसी जजमेंट में कहा कि सरकार अपनी राय बनाने के लिए अपने पास पहले से उपलब्ध सामग्री का इस्तेमाल कर सकती है, या फिर वो इस सामग्री को इकट्ठा करने के लिए किसी कमीशन, कमेटी या अथॉरिटी की मदद ले सकती है। अनुसूचित जाति जनजाति के प्रतिनिधित्व पर डेटा आरक्षण देने से पहले इकट्ठा किया जाना है। लेकिन अगर सर कोई सरकार आरक्षण न देने का फैसला करे तो ऐसा डेटा इकट्ठा करना जरूरी नहीं है। जबकि वस्तु स्थिति आपने अभी बता दी, सारी की सारी सेक्रेटरी और अंडर सेक्रेटरी पद पर स्थितियां क्या हैं, तो ये सब सारी चीजें उपलब्ध हैं सामने। उसके बाद आपको क्या लगता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है आरक्षण को लेकर के या पदोन्नति को लेकर के जिस तरह की बातें कही गई हैं, कहां तक उचित है?
नहीं, हमारे राष्ट्र निर्माण जो है आमीन आज़ादी से पहले से लेकर अगर हम आज तक का देखें तो हमारे राष्ट्र निर्माण और राष्ट्रीय जो राजनीतिक विमर्श है उसमें केवल कानून का ही प्रश्न नहीं होता, केवल संसदीय बहसों का ही प्रश्न नहीं होता है, उन संकल्पों, उन प्रस्तावों, उन एग्रीमेंट्स का भी होता है जो हमारे जो देश के जो बड़े राजनेता थे आज़ादी की लड़ाई के या उसके बाद के, उन्होंने उस समय के आंदोलनों के रिप्रेजेंटेटिव्स या नुमाइंदों से जो किए थे। अब हम ये पूछते हैं कि भाई जो बातें
एक एक मैं बात जोड़ दूँ, अंबेडकर कहते हैं चौदह, आर्टिकल चौदह के बारे में, समानता तब तक नहीं है कि केवल आप उसको बंद में रखें, जब तक राज्य उसके लिए अफर्मेटिव कुछ एक्शन नहीं लेगा। ये सारी बातें।
इसीलिए इसीलिए अजय, पहला जब संविधान संशोधन हुआ था तो उसमें ये पहलू जोड़ा गया था, क्योंकि समानता में अवसर के अलावा आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आ, कैसे उसको उसको व्यावहारिक बनाया जाए, और इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था। उसके अलग अलग इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं क्योंकि उससे कुछ समस्याएं भी बाद में पैदा हुई। बहरहाल हम असल बात जो आपसे कर रहे थे कि भाई जो पुणे पैक्ट से लेकर के और फिर बाद के दिनों में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जो डिबेट्स हैं, इसके बाद जब SC/ST को रिजर्वेशन शुरू किया गया, उसके बाद आप जानते हैं कि आर्टिकल 340 की रोशनी में संविधान के तहत जो आर्टिकल 340 है उसके तहत पिछड़े वर्गों को सामाजिक न्याय उपलब्ध कराने या एफर्मेटिव एक्शन देने के लिए एक आयोग बनाया जाना था। वो आयोग बना जरूर, तिरपन के आसपास बना था और काका कालेलकर की अगुवाई में, लेकिन वो आयोग का गठन इतना इतना असंतुलित था कि उसमें आरक्षण विरोधी जो लोग थे, जो चाहते थे कि बिल्कुल आरक्षण नहीं दिया जाना चाहिए, उन्हीं लोगों को डाल दिया गया। और बाद में उसको उसने इतना रायता फैलाया कि उस कमीशन को एक तरह से डिफंक्ट हो गया, उसकी कोई रिकमेंडेशन ऐसी नहीं आई जिससे कि सामाजिक न्याय का कोई भी पहलू अमली जामा उसको पहनाया जा सके। और तब जाकर मंडल कमीशन बना। और मंडल कमीशन की रिपोर्ट भी आप जानते हैं कि मिसेस गांधी के समय जब उसको सबमिट किया गया, लंबे समय तक वो ठंडे बस्ते में रहा और फिर VP singh आए। VP singh ने उसको अनाउंस किया क्योंकि उन्होंने पहले ही अपने चुनाव अभियान में वादा किया था। फिर उसको चुनौती दी गई और वो जो चुनौती दी गई, आप जानते हैं इंदिरा साहनी जो बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट था, उस जजमेंट के बाद एग्जीक्यूशन के आ, के लिए ओपन किया गया।
हम्म हम्म।
और उसी समय एक उस पर बड़ी लगाम भी लगा दी गई। वो क्या था? क्रीमी लेयर।
हम्म।
ये क्रीमी लेयर संवैधानिक शब्द नहीं है, ये किसी भी विधायी शब्दकोश में आपको नहीं मिलेगा। जब आर्थिक आधार पर आरक्षण का प्रबंध ही भारत के संविधान में नहीं है तो आप क्रीमी लेयर कैसे तय करते हैं? लेकिन कोर्ट ने कर दिया और कोर्ट ने यह शब्द मीडिया से लिया। उस समय अभी कर रहे हैं लोग, हालाँकि वहाँ अभी लागू नहीं है।
SC/ST में भी क्रीमी लेयर की बात, हाँ। हाँ।
तो हमारा बस ये कहना है कि कैसे कोर्ट समाज में जो ताकतवर शक्तियाँ हैं, जो जिनका कि समाज में हर जगह वर्चस्व है, उनके सोच, उनके सरोकार, उनकी इच्छाओं, उनके आग्रहों, उनके पूर्वाग्रहों से कोर्ट्स कैसे प्रभावित होती हैं, इसका सबसे बड़ा उदाहरण क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट है। क्रीमी लेयर को उठाया किसने? आरक्षण विरोधी आंदोलन में जो फोरम्स बने थे जो अलग अलग मंच बने थे उस समय, VP singh के समय, उनके उपद्रवकारी, मैं तो कहूँगा उपद्रवकारी जो अभियान चल रहे थे सड़कों पर जलाना, तोड़फोड़ करना, ये सब, उस दौरान प्रेस का एक हिस्सा, खासकर अंग्रेजी प्रेस का हिस्सा, वो काफ़ी एक्टिव हो गया। उसमें कुछ आज के स्वनाम धन्य लोग जो सामाजिक लड़ाई की बात कर रहे हैं या बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, वो लोग उस समय संपादक थे। उसमें एक ऐसे संपादक थे जो बहादुर शाह जफर मार्ग पर जिनका बहुत बड़ा दफ्तर था, और उन्होंने ये क्रीमी लेयर नाम का जो शब्द है पहली बार क्वाइन किया, इसलिए कि मैं जर्नलिस्ट उस समय हो चुका था और मैंने पहली बार क्रीमी लेयर उसी अंग्रेजी अखबार में देखा और वहाँ से देखा मैंने कि कोर्ट में चला गया कुछ दिन के बाद, तो क्रीमी लेयर एक शब्द आ गया जो भारत के संविधान में नहीं है। तो हमारा ये कहना है कि आज भी जो कुछ हो रहा है वो कहीं ना कहीं संवैधानिक मूल्य, संविधान सभा की पूरी की पूरी डिबेट्स, उनसे कटा हुआ ये ये पूरी प्रोसेस मुझे कम से कम दिखाई दे रही है।
तो वो जो जो सपा सांसद ने कहा रामगोपाल यादव ने कि न्यायपालिका में भी आरक्षण नहीं है, न्यायपालिका में लोग की प्रतिनिधित्व नहीं है, इसलिए ऐसे फैसले आते हैं, वहां पर आरक्षण होना चाहिए।
देखिए, न्यायपालिका का जहाँ का जहाँ तक प्रश्न है, इस पर तो जो न्यायपालिका में मौजूद आज के लोग हैं, जिसमें बहुत सुसंगत समझदार लोग हैं, जो जज नहीं हैं, जो न्यायमूर्ति नहीं हैं, लेकिन जो प्रैक्टिसिंग लायर हैं, बड़े बड़े काफ़ी बड़े बड़े वकील हैं, अधिवक्ता हैं, वो स्वयं कहते हैं कि जो न्यायपालिका की संरचना मौजूदा भारत की है वो समस्या मूलक है, वो उसमें इंक्लूसिव नहीं है वो। और दूसरी बात कि कुछ ही परिवार या कुछ ही तरह के लोग जो हैं उसमें उनका वर्चस्व है। तो ये सवाल तो मैंने देखा कि प्रशांत भूषण जैसे बड़े जो अधिवक्ता देश के हैं, जिनकी बड़ी प्रतिष्ठा है, या और भी बहुत सारे लोग इस तरह के सवाल उठाते रहते हैं। ये कोई सामाजिक न्याय की लड़ाई से जुड़े लोग उठाते हैं, केवल यही बात नहीं है। तो मेरा मानना है कि भारत की न्यायपालिका, और न्यायपालिका में दुनिया भर में ये समस्या है, लेकिन भारत में ज़्यादा है, तो आखिर क्यों नहीं दलित, आदिवासी या ओबीसी समाजों के लोग न्यायपालिका में हैं, खासकर उच्च न्यायपालिका में। ये केवल मसला ये नहीं है कि आरक्षण रहे ना रहे, सवाल यह है कि ये देश को कैसे बेहतर बनाया जाए। मैं तो कहता हूं कि भारत का जो तथाकथित जिसको कहते हैं उच्च वर्ण, आ, हम तो कहते हैं सभी एक वर्ण हो जाते, काश अगर जातियां खत्म हो जाती। अंबेडकर का सपना जातियों को बनाए रखने का नहीं था, अंबेडकर का सपना जातियों को डिमोलिश करने का था, जातियों के एनिहिलेशन की बात करी थी। बहुत सारे अंबेडकराइट इस बात को नहीं समझ पाते, लेकिन मेरा ये कहना है कि भारत में उच्च वर्ण के लोग, उच्च वर्ग के लोगों को भी अगर अपना भारत सुंदर बनाना है तो उनको दलित, उत्पीड़ित, ओबीसी समाजों के लोगों को सोशल जस्टिस देनी पड़ेगी, उनको ऊपर करना पड़ेगा। एक एक बहुत ही असमानता मूलक समाज, एक ऐसा समाज जिसमें कुछ अमीर हों और शेष सारे भूखे, नंगे, परेशान, बेहाल, अनएम्प्लॉयड, बीमार लोग हों, तो आप एक सुंदर देश नहीं बना सकते।
नहीं, इसी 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 में अब इस क्या कहते हैं फैसले में इन्होंने कहा है कि कोर्ट ये कह रही है सरकार को कि अगर आपको आरक्षण देने का मन है तो दीजिए, नहीं देने का मन है तो नहीं दीजिए।
अब ये, अब बहुत कानून के जानकार कहते हैं कि जुडिश जुडिशरी क्या कहते हैं कि स्वतंत्र होनी चाहिए विधायिका से, लेकिन कई मामलों में हमने देखा जैसे ट्रांसजेंडर के मामले में कोर्ट कहते हैं कि नहीं इनके अधिकारों का हनन हो रहा है, विशाखा मामले में सेक्सुअल हरासमेंट में, तो ये जातियों को लेकर के जो प्रश्न है, वैसे यहाँ पर आकर के बहुत सारी बात पहले से करते हुए अचानक से ये बात करना।
देखिए, अभी जस्टिस एपी शाह ने, जो मैं समझता हूं कि भारतीय न्यायपालिका के एक बहुत ही शानदार नाम है, एक बहुत ही सुसंगत और बहुत ही बौद्धिक रूप से बहुत समृद्ध एक न्यायमूर्ति रहे हैं, उन्होंने भारतीय न्यायपालिका के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंटरव्यू दिया। मैं अभी पढ़ रहा था कुछ दिन पहले उनके इंटरव्यू को। आ, उन्होंने भी जो मौजूदा न्यायपालिका की समस्याएं हैं उन पर बहुत विशद और बहुत ही अच्छे ढंग से अपनी बात कही है। ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है कि विभिन्न मंचों पर न्यायपालिका पर एक समझदारी के साथ चर्चा की जाए और बहस की जाए। हाँ, हम लोग भी वही कोशिश कर रहे हैं। इससे किसी को ना तो बुरा मानना चाहिए कि हम अनावश्यक आलोचना कर रहे हैं और न तो किसी को ये लगना चाहिए कि हमारा कोई गलत मकसद है।
हम्म
हमारा मकसद अपनी न्यायपालिका को, अपने समाज को बेहतर बनाना है। आप न्यायपालिका के स्तर पर अगर ऐसा कोई फैसला देते हैं कि आप फ्री कर देते हैं इस शासन को कि आप जो चाहे वो कीजिए, तो शासन में अगर बैठे लोग होंगे जो सोशल जस्टिस के आ, आ, की धारणा को नहीं मानते, तो वो तो फिर संवैधानिकता से बंधे नहीं रहेंगे। वो कहेंगे संविधान कुछ भी कहे, हमको तो न्यायपालिका ने कह दिया है कि आप आरक्षण लागू मत कीजिए। अब बहुत सारे लोगों को आपको बताऊं जो राजनेता हैं, यहां तक कि मीडिया में लोग, उनको मालूम ही नहीं है कि आरक्षण पर कोई सीमा नहीं है।
हम्म।
लेकिन अभी मैं दो दिन पहले एनडीटीवी पर सुन रहा था, एक बड़ा एंकर कह रहा था, एक बहुत महत्वपूर्ण एंकर कह रहा था कि 10 वर्षों के लिए आता है और 10 वर्षों के बाद फिर से बढ़ाया जाता है।
नहीं नहीं।
ये केवल राजनीतिक हिस्सेदारी में, खासकर संसद में, विधानमंडलों में 10-10 साल के लिए है कि भाई 10 वर्ष है फिर उसको एक्सटेंड करते रहे।
विधायक
लेकिन सेवाओं के बारे में ऐसा नहीं है, लेकिन बड़े टीवी चैनलों पर कहा कह दिया जाता है। अब बताइए इसको क्या कहेंगे? तो हमारा ये कहना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है आप उसको अंडरमाइन नहीं कर सकते, उसको डाइल्यूट नहीं कर सकते, क्योंकि न्याय के मंच से अगर डाइल्यूशन आता है तो आप फ्री कर देते हैं कार्यपालिका को और आ, क्या आ, जो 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 हमारी विधायिका है उसको, खासकर अगर मेजॉरिटी जो उस उसमें अगर किसी संसद में, विधानसभा में, विधानमंडल में अगर है ऐसे दलों की जो इस तरह की वैचारिकता में यकीन नहीं करते, और आज तो खतरा है कि बहुत सारे ऐसे दल हैं जो भारत की संवैधानिक जो मूल्य हैं बड़े जनतंत्र के, सेकुलरिज्म के, उनमें यकीन नहीं करते।
सामाजिक न्याय का कॉन्सेप्ट है और उसका एक तरीका है आरक्षण। राज्य की जिस तरह से प्रकृति हमारे पूरे देश में है वो ढुलमुल रवैया, और कोर्ट ऐसा फैसला करे कि राज्य ये तय करे कि उसका विवेक क्या है, आरक्षण लेना चाहे या ना देना चाहे, तो आपको लगता है कि न्याय की कैटेगरी में न्यायालय सामाजिक न्याय को रख पा रहा है?
जो चीज़ें हमारे देश में संकल्प के जरिए, प्रस्ताव के जरिए, फैसले के जरिए आई हैं और उसके मुतल्लिक संविधान में संशोधन करके उसको सामने लाया गया है, उसको आप फंडामेंटल राइट से अलग नहीं कर सकते। ये ये एक बुनियादी अधिकार है लोगों का, और जब तक उसको बिल्कुल पलट नहीं दिया जाता कानून के जरिए, तब तक आप इस तरह से इंटरप्रिटेशन नहीं कर सकते। कोर्ट का काम कानून बनाना नहीं है, कोर्ट का काम चाहे जितना बड़ा कोर्ट हो उसका काम कानून की व्याख्या करना है। तो पहली बात तो यह है। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं कि भारत में अगर सभी मानते हैं कि अभी असमानता है सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, एजुकेशनल स्तर पर, तो उसको कैसे दूर किया जाए, इसमें मानसिक, तो इसमें सबकी सहभागिता होनी चाहिए।
मानसिक स्तर पर।
आज तक भारत में एक बड़ी मांग मंडल कमीशन की रही है, और भारत सरकार का वो कमीशन था, किसी पार्टी का नहीं, कि ओबीसी के रिजर्वेशन को समुन्नत करने या उसका इवेल्युएशन करने के लिए जातिगत जनगणना कराई जानी चाहिए। SC/ST की तो होती है मान लीजिए, लेकिन ओबीसी की नहीं होती है। तो जातिगत जनगणना से क्यों भारतीय सरकारें भागती हैं, मुझे ये नहीं समझ में आता। अगर इसमें ओबीसी का भी मामला अगर खड़ा हो जाए, जो फैसला भी आया है, कल्पना कीजिए आप कैसे ये तय करेंगे कि उत्तराखंड में या उत्तर प्रदेश में ओबीसी कम्युनिटी के लोग कितने हैं सेवाओं में, कैसे तय करेंगे? आपके पास कोई आंकड़ा नहीं है। तो एक तरफ तो आप फैसला देते हैं कि सरकारें तय करें कि कितने लोग हैं, जरूरत है कि नहीं है, पर्याप्त मात्रा में सेवाओं में हैं क्या वे लोग, लेकिन आप जनसंख्या जो है उसमें आप, आप आबादी के हिसाब, जाति के हिसाब से आप जनगणना ही नहीं कराते। तो आपके पास आंकड़े आए कहां से? मंडल कमीशन ने अपनी रिपोर्ट तैयार करने से पहले बहुत सारे जो इंस्टीट्यूट्स थे, इंस्टीट्यूशंस थे, उनके शोध के काम जो थे उसके आधार पर ये आंकड़े लिए थे और तब वो रिपोर्ट उसने दी थी। तो हमारा ये कहना है कि ये जो उत्तराखंड से विवाद शुरू हुआ है, इसका समाधान करने के लिए तत्काल भारत सरकार को संसद में सभी दलों की सहमति से इसका करेक्शन करना चाहिए। अगर न्यायपालिका अपने से करती है बहुत अच्छी बात है, इससे तो इससे अच्छी बात कोई नहीं हो सकती है, लेकिन अगर इन केस नहीं होता है तो ज़रूर संसद में इनिशिएटिव लिया जाना चाहिए जिससे कंफ्यूजन दूर किया जाए, क्योंकि SC/ST इस देश में सर्वाधिक सताए हुए लोग हैं और आप उनको खेत नहीं देते, उनको ज़मीन नहीं देते, नौकरी भी नहीं देते। प्राइवेटाइजेशन का ये दौर है, प्राइवेटाइजेशन में सारी नौकरियां जो हैं वो सीमित कर दी गई हैं और कुछ ही लोगों के पास हैं, क्योंकि वहाँ एफर्मेटिव एक्शन लागू नहीं है। तो क्यों नहीं भारत की संसद को एफर्मेटिव एक्शन का दायरा बढ़ाते हुए निजी क्षेत्र में भी इसको इंट्रोड्यूस करना चाहिए और उसमें न्यायपालिका को उसका खैर मकदम करना चाहिए। तो न्यायपालिका को आगे बढ़कर इसका स्वागत करने के बजाय अगर न्यायपालिका ही संकुचन में जाती है तो मैं समझता हूं कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है।
शुक्रिया इस पर बातचीत करने के लिए। अगर जस्टिस ना हो दिमाग में तो इक्वालिटी कैसे आएगी, और इक्वालिटी का रास्ता आरक्षण भी है। सोचिएगा।